हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस है। दरअसल आज के जो वीडियोस है ना, बहुत ही नॉलेजेबल है, क्योंकि अगर आप बजाज की लोन कभी तरह के लिया है, जैसे कि बाइक लोन हो गया, तो बेसिकली मैं बाइक लोन की ईएमआई को कैसे पे करते हैं वो वीडियो आज इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। तो ज़्यादा कुछ जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो दोस्तों मेरे केस में मैं यहाँ पे कंप्यूटर से मैं पेमेंट करने वाला हूँ। और बेसिकली ये कंप्यूटर के मतलब लैपटॉप जो है ना, मैं लैपटॉप के साथ जो है मेरा जो पेटीएम अकाउंट है मैं वहाँ पे लॉगिन कर चुका हूँ। और मैं यहाँ पे मैं ज़्यादातर कंप्यूटर में यूज़ करता हूँ और वैसे मोबाइल फ़ोन पे तो यूज़ करता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप जो कंप्यूटर से कर रहे हो तो आपको यहाँ पे पेटीएम पे आपको ढूंढना होगा, जो लोन पे का ऑप्शन जो है ना वो आपको सिलेक्ट करना होगा। सबसे पहले आपको ढूंढना होगा वो चीज़। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे जो है कंप्यूटर का थोड़ा अलग किस्म का है, तो मैं यहाँ पे पे लोन पे क्लिक कर चुका हूँ। और यहाँ पे आपको अगर आपके पास जो लोन अकाउंट नंबर है तो आप उसको लोन अकाउंट नंबर को डाल दीजिएगा। और यहाँ पे सबसे पहले आप उसको चूज़ कर लीजिएगा। मेरे यहाँ पे बजाज ऑटो फाइनेंस है और मैं यहाँ पे बजाज ऑटो फाइनेंस को यहाँ पे सिलेक्ट कर चुका हूँ और मैं ऑलरेडी पेटीएम पे एक दो बार पे भी कर चुका हूँ। तो नंबर यहाँ पे एंटर करता हूँ। एंटर करने के बाद सारे डिटेल्स आ जाती है, गाड़ी का इंक्लूड गाड़ी का नंबर भी आ जाती है। तो सब कुछ डिटेल्स यहाँ पे आने के बाद तो यहाँ पे आपको अमाउंट आपको एंटर करना है। अगर आपका अमाउंट थोड़ा बहुत ऊंचा नीचा दिखा रहा है तो आप उसको करेक्शन कर सकते हो। और मेरे हिसाब में मैं इसको डाल रहा हूँ अमाउंट। तो अमाउंट को डालने के बाद यहाँ पे आपको कुछ जो है ऑफर कोड वगैरह, आपको शॉपिंग कोड वगैरह देखने को मिल जाएगी। अगर आप उसको अप्लाई करना चाहते हो उसको अप्लाई कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू एंड पे पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेरी फ़ोन के अंदर जो नोटिफिकेशन है वो नोटिफिकेशन मेरी फ़ोन के अंदर आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मेरी फेडरल बैंक से इसको पे करना चाहूँगा, तो मैं यहाँ पे फेडरल बैंक को यहाँ पे दे दिया हूँ कमांड और अभी मेरे फ़ोन के अंदर एक नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे मेरी फ़ोन स्क्रीन को यहाँ पे अटैच कर दिया और आपको यहाँ पे दिख जाएगी जो पेटीएम की तरफ से मेरे को नोटिफिकेशन आ चुका है, जो चार हज़ार सात सौ दस रुपये पे करने के लिए बोल रहे हैं। तो मैं यहाँ पे लिंक से जाके सीधा पे कर सकता हूँ या तो पेटीएम नोटिफिकेशन से भी मैं यहाँ पे डायरेक्टली पे कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे पेटीएम के अंदर जाता हूँ और मैं यहाँ पे यहाँ पे पासवर्ड को डाल देता हूँ। डालने के बाद जो मेरा पेमेंट है वो क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पे पेमेंट आ चुका है और मैं अभी अपने बैंक से दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे U P I I D डाल रहा हूँ क्योंकि आपको सिक्योरिटी रीजन की वजह से आपको ब्लैक दिख रहा होगा। तो यहाँ पे पेमेंट थोड़ा टाइम ले रही है, थोड़ा टाइम उसको दे देते हैं और पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है और कंप्यूटर स्क्रीन पे थोड़ी देर के अंदर यहाँ पे आ जाएगी मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है और बैंक से तो डेबिट हो ही चुका है। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम रुक लेते हैं, देखते हैं कि बैंक की तरफ से जो कंप्यूटर में क्या होती है। तो यहाँ पे कंप्यूटर में भी यहाँ पे सक्सेसफुली दिखा रहा है कि पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे पेमेंट तो सक्सेसफुल हो चुका है। तो आपको भी ऐसा करके आपको पेमेंट करना है। अगर आपके फ़ोन से कर रहे हो तो आपको ईजिली आपको सेम टू सेम प्रोसेस है, आपको फ़ोन नंबर डालना है, ईजिली आपको एंटर करना है, बस आपकी सारी चीज़ ऐसी हो जाती है, ठीक है। तो वीडियो को कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है।